जैज श्री कृष्णा फ्रेंड्स मेरा नाम सुश्मा गुपता है मैं स्टेट बेंकोफ इंडिया चंडिगड से डिटाइड हूं और प्रेज़न्ट लिमें जिरवपुर में अपने परिवार के साथ रहती हूं गोलुप एक स्पिर्चुल संस्था है जिसके साथ मेरी फ्रेंड अविनाष गूपता जी ने जोड़ा और मैं बहुत ही इंफलेंस्थ होई इस संस्था के साथ जोड़कर क्योंकि इसमें गीता की गीता का जो ग्यान है वो निखिर गुपता जी जो इसके फांडर हैं वो हमें गीता पढ़ाते हैं और मैं उनके द्वारा पढ़ाई गए गीता से बहुत ही इंफ्लेंस हुई और आज मैं आपके सामने जो शेयर करने जा रही हूं वो अपनी अध्या बिलकुल ही अलग था बच्पन से जो रूझान में इतना नहीं था वैशे तो मैं धार्मिक परिवार से छिस में धार्मिक परिभायाइब बहुत होती थी लेकिन भ equipped me मैं इतना नहीं जुड़ पाई क्योंकि बहुती नहीं बन पाई- इसănे बन पाई-ome bientôt कि मैने भजती रहते थे मंदिल में जाते भी लोग कुछ ना कुछ मांगता ही रहते थे और मुझे मांगना इतना अच्छा लगता है नहीं था कोई भी जो जोड़ नहीं पाई मुझे तो यूँ जीवन बीटता चला गया पढ़ाई खतम होई तो जौब लग गई जौब खतम होई 2015 में मैं बैंक से रिडायट भी हो गई लेकिन तमाम जिंदगी कश्म कश्में तरह तरह की बातों में बीटती चली गई क्योंकि जैसे ही मतलब शादी के बाद भी मैंने देखा तो वहां भी कोई इतना महत मलब बेसी कली इतना जो धार्मिक जो परितिक्रियां थी वह जैदा नहीं दिछी परिवार बरता गया दिम्हेदारियां बर्ती गई बढ़ती तो मैं बिजी ही बीजी होती चली गई तना पुरण जिंदघी होती चली गई और कहीं भी धर्मिक सनस्ता with मेंं देखे जुड़ने का मुझे विशे आफज अवसर्ब मिला ही नहीं और में भक्hत ज्यादा रुची मेरे रुचान हो नहीं पाया तमाम जिंदगी में एक तलाश रहती थी तमाम जिंदगी युहीं बीद गई इतनी तलाश थी कि मुझे कोई ऐसी संसा मिले कोई ऐसा मुझे मार्क दर्शक मिले मुझे मेरे जीवन को सही दशा मिले लेकिन ऐसी मेरी स्थिती मेरी जीवन में नहीं आ पाई क्योंकि गीता के बारे में मैं सुनती थी मुझे गीता समझ नहीं आती थी बहुत लोगों से मुझे गीता गिफ्ट में भी मिली लेकिन गीता मेरे अंदर नहीं जा पाई लेकिन एक मेरे अंदर जिग्यासा जरूर थी कि मैं गीता को सुनू और करते करते दिखो तमाम जिंदगी ही निकल गई वो बात ये जरूर है कि जब अवसर आता है जब मौका होता है जब प्रभू की कृपा होती है तब ही हम किसी ऐसी संसा से जोडते हैं और हमें जोडने वाले लोग भी मिल जाते हैं तो जैसे ही रिटायर्मेंट के बाद भी 2015 में मैं रिटायर्ड हुई और पांच साल बाद भी तब ऐसे ही घर बैठे बैठे जीवन बीटता चला गया लेकिन जब उचित समय आता है तो कुछ नकुछ उसका इंतजाम प्रभू ह भी कर देते हैं तो ऐसी समय को जब मेरी फ्रेंड ने मुझे जोड़ा और मैंने अपने आपको अपने जीवन को बहुत ही धन्य महसूस किया जब मैं गोलोग एक्स्प्रेस के साथ चुड़ी और इसके साथ जुड़कर मेरे अंदर जो भीतर परिवर्तन आये वह परिवर् बस यही भक्ती है किसी का भला करो यही भक्ती है वो सब काम जीवन में मैंने अच्छाईयों को सचाई को इमानदारी को गुनों को जोड़ती रही लेकिन जो सची जो भक्ती होती है जो सच भक्ती का जो अनंद होता है वो अनंद सब रूप वली भक्ती शायद मुझे नही ही नहीं थी जैसे इस संस्ता में मैंने सीका कि प्रेमा भक्ति क्या भूती है, इस संस्ता के द्वारा मैं जान पाई कि हमें करम कैसे करने चाहिए, गीता के घ्यान की learning ने मेरे अंदर बहुत ज़यादा रुपांधरन के और उन बातों में जिन कि मैं विश्वास नहीं करती थी जो मित भी टूटी जो समझते हैं कि लोग 陽 अच्छे काम करने लाया है यहिक भृभवान का रास्ता यह भृभवान का रास्ता सच भे ऐसा नहीं है llev Shira मैंने यह सीखा कि हम अन्दर गारतर करंखों में कैसे जैंके जो पहले हमने मैंने कि धारमी के संस्ताओं में ये बातें ना न सिखाई जाती है ना धर और ये बातें आती है लेकिन ये बात संस्ता के साथ जुड़कर मैंने in spine करना सूखा कई तरह की धारना आrän क्योंकि让y चो मिरी भूद धारना डाला मैं जुड़ती चली गई और हर बात जो इस सबस्तंग की थी वो मेरे अंदर धोराई जाती थी दोराते धोराते जीवन में रुपांतरन होने इस संस्ता से जुड़कर गीता ग्यांग के दोरा मैं जान पाई कि मेरे अंदर क्या क्या कमिया हैं मुझे सूपशन रूप से अंदर थी और मैं उन्हें अन देखा करती रही और इस संस्ता में जुड़के जो मैंने अंदर अपने भीतर होते हुए रुपांतरन देखे उसमे मैंने कभी भी यह साथन को मिश नहीं किया और अलारम से पहले मैं खुद ही उड़ जाती हूं अमरी तवेले का जो अनंध है वो मैं ले पाई इस संसा से जुड़ने के बाद और अपने अंदर जो मैंने रुपांतरन देखें वो यह देखें कि कभी मैंने मतलब रेगुलर को कोई पूजा पाठ नहीं किया था कभी मैंने माला द्वारा कोई सिम्रन नहीं किया था कभी मैं प्रेमा भक्ति में वहां की खोई ही नहीं थी कभी मैंने भोग नहीं लगा कर देखा था वह मुझे लगता है कि वह चीज़ें शाहर एहम वाशी होती हैं और मुझे लगता थ सोच पाई देख पाई इंट्रोस्पैक्शन कर पाई और अपने भीतर बहुत से सधार ला पाई relations को मैंने बहुत सधारा criticism को बहुत कम किया watch को मैंने बहुत कम किया actually बात यह कोई कि मुझे दिशा सही मिली जैसे ही जिवन अनन्दित होने लग गया मन तरंगीत होने लग गया मैं हर समय इसी भावनाव में खोई रहती थी कि भगवान की बाते करना बगवान से जुड़े रहना गवान का माला सेम्रिन करना प्रेंट्स में गोलों की कुछ और विशेशनां भी बताना चाहूंगी, मुझे जो इसलिए बहुत पसंद है, ये टूवे प्रोसेस है, सथसंग के बाद जो साधक हैं, वो रिव्यूज देते हैं, उनके रिव्यूज एप्रिशेट होते हैं, तो बहुत ही एप्रिशेटिव मॉडल है, बहुत ही फ्लेक्सिबल मॉडल है, तो ये बहुत ही दूसरा एक सथसंग हो जाता है, तो मुझे ये बाते इतनी पसंद है, घर बेठे ही सथसंग मिलता है, मुबाइल से सथसंग मिलता है, कुछ भी काम करते हैं, हम सथसंग सुन सकते हैं, और सथसंग के जो सूत कश्रिंगार होता है अमरे भक्ति में चमक आती है जीवन का संदर्य बढ़ता है सच में मैं तो सब लोगों से कहना चाहूंगी कि सभी लोग सभी सादक लोग जो घर में पैठे टाइम बेस्ट करते हैं वो जुड़े सबसंग के साथ और अज्यातम की जो खास बाते हैं उनको जीवन को स्वर्ग सा सुद्र बनाएं यह जीवन ही इसी में स्वर्ग है इसी को अनंद लेजिए प्रेम भक्ति से जुड़िए और रभू से जुड़काती इस अनंद को आप ले सकते हैं खरी खरी बोल खरी खरी बोल झाल